Word of the day colonel. Spelling है C O L O N E L. It is colonel. अब आप सोच रहे होंगे कि इसे कोलोनल क्यों नहीं प्रोनाउंस किया जा रहा है, क्योंकि स्पेलिंग तो सी ओ एल ओ लिखी हुई है। अक्सर इस पर्टिकुलर वर्ड को प्रोनाउंस करने में कई बार कंफ्यूजन हो जाती है। तो इस वर्ड को आपको दो तरीके से प्रोनाउंस करना है जो कि करेक्ट pronunciation है। जैसे पहले आप प्रोनाउंस करेंगे क नल, Colonel, ठीक है, यहाँ पर आर का उच्चारण नहीं होगा। इसके बाद जो दूसरा pronunciation है उसमें आर उच्चारण के साथ है, जैसे Colonel Colonel Colonel, ठीक है। तो या तो आप प्रोनाउंस कीजिए Colonel या फिर आप प्रोनाउंस कीजिए Colonel, दोनों ही करेक्ट है। तो यहाँ पर आज के बाद से आपको ध्यान रखना है कि इस पर्टिकुलर वर्ड को, यानी इस स्पेलिंग वाले वर्ड को आप कोलोनल प्रोनाउंस नहीं करेंगे। It is totally wrong. आपको इसे प्रोनाउंस करना है Colonel या Colonel, ठीक है। तो चलिए अब जान लेते हैं इस वर्ड की मीनिंग क्या होती है। तो जी इस वर्ड का मतलब होता है आर्मी की एक सीनियर कमीशन्ड ऑफिसर रैंक, यानी ये जो Colonel आप यहाँ पर वर्ड देख रहे हैं ये एक तरह का टाइटल होता है, ठीक, जो कि आर्मी से रिलेटेड होता है और यह एक सीनियर कमीशन्ड ऑफिसर रैंक होती है, एक टाइटल होता है। इंग्लिश ग्रामर में Colonel या Colonel ये जो वर्ड है यह एक नाउन की तरह यूज किया जाता है। चलिए अब देख लेते हैं किस तरह से इस नाउन वर्ड को हम sentences में यूज करेंगे। So use in sentences, the first sentence is my uncle was a colonel in Indian army, यानी मेरे अंकल इंडियन आर्मी में एक Colonel थे। वेरी सिंपल, यहाँ पर हमने Colonel वर्ड का यूज कर लिया है, आप देख पा रहे हैं। चलिए अब देख लेते हैं अगला sentence. He was promoted to the rank of lieutenant colonel in 2008, यानी उन्हें 2008 में लेफ्टिनेंट Colonel की रैंक पर पदोन्नत किया गया था, यानी कि प्रमोट किया गया था। तो जी इस सेंटेंस में भी मैंने Colonel इस वर्ड का यूज किया है, वेरी सिंपल। चलिए अब देख लेते हैं एक और लास्ट सेंटेंस Colonel या Colonel इस वर्ड को यूज करते हुए। तो जी सेंटेंस कुछ इस तरह से है, My brother also became a lieutenant colonel in the service of Indian Army, यानी मेरा भाई भी इंडियन आर्मी की सेवा में एक लेफ्टिनेंट Colonel बन गया। तो जी इस तरह से इस लास्ट सेंटेंस में भी मैंने Colonel वर्ड का यूज़ किया है बहुत ही आसानी के साथ। तो आप भी इस तरह से इस Colonel वर्ड को यूज़ कर सकते हैं। ध्यान रहे आपको इसे करेक्टली प्रोनाउंस करना है, इसे Colonel प्रोनाउंस नहीं किया जाएगा, इसे प्रोनाउंस किया जाएगा Colonel या फिर colonel. Okay, so I hope आप सभी के समझ में आ गया होगा कि Colonel वर्ड को हम प्रोनाउंस कैसे करते हैं और इसकी मीनिंग क्या होती है, sentences में कैसे यूज़ किया जाता है। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू वर्ड के साथ। तब तक के लिए keep watching my channel and subscribe. Thank you so much.